तो hello students, welcome to JimsOrbit. आज हम शुरू करने जा रहे हैं अपना नया चैप्टर political parties. तो इसमें हम पढ़ेंगे political parties के बारे में। उसके अलावा हम दो चैप्टर अपने डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स के ख़त्म कर चुके हैं, जो कि है फेडरलिज्म और पावर शेयरिंग। तो आज हम political parties का पहला टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, जो कि है why do we need political parties. तो इससे पहले कि हम पढ़ें कि हमें political parties की ज़रूरत क्या है, तो हम पहले देखेंगे कि political parties होती क्या हैं, क्या ऐसे फंक्शंस हैं जो कि ये political parties परफॉर्म करती हैं जिनके, जिसकी वजह से किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री को इनकी ज़रूरत होती है। तो क्या political parties होती हैं, क्या इनकी नेसेसिटी है और क्या इनके फंक्शंस हैं, ये सब हम आज देखने वाले हैं। तो लेट्स गेट स्टार्टेड, शुरू करते हैं political parties के मीनिंग से। तो political party is a group of people who come together to contest elections and hold power in a government. ये बहुत सीधी सी डेफिनेशन है, सीधी और सिंपल डेफिनेशन यही है कि political party जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, लोग इकट्ठा होकर के साथ आते हैं। किस, किस लिए साथ आते हैं? क्योंकि वो इलेक्शन लड़ेंगे, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगे और इलेक्शन जीतने के बाद गवर्नमेंट को फॉर्म करेंगे। यही मतलब होता है political parties का। लोग साथ आते हैं, लोग साथ क्यों आते हैं? उनकी अपनी अपनी आइडियोलॉजीज होती हैं, सेम आइडियोलॉजी होती हैं, सेम पर्सपेक्टिव्स होते हैं सोचने के, और उनका क्या उद्देश्य होता है? उनका मकसद सिर्फ यही होता है कि वो इलेक्शन लड़ेंगे और गवर्नमेंट बनाएंगे। इसलिए वो अपनी कुछ पॉलिसीज़ बनाते हैं, they agree on some policies and programs. वो कुछ पॉलिसी और प्रोग्राम बनाते हैं सोसाइटी के कलेक्टिव गुड के लिए, जिससे कि वो लोगों को परसुएड कर सकें कि उनके पॉलिसीज़ और उनके प्रोग्राम्स लोगों के लिए अच्छे कैसे हैं और उनकी पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स बाकी political parties से बेहतर कैसे हैं। क्यों करते हैं वो ये काम? जिससे कि लोगों की सपोर्ट, पॉपुलर सपोर्ट उनको हासिल हो सके जब वो इलेक्शन लड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा वोट लेकर वो मेजॉरिटी में गवर्नमेंट बना पाएँ। यही political parties का उद्देश्य होता है। दूसरा कि political parties जो हैं वो सोसाइटी का ही पार्ट होती हैं, एज वी नो, सोसाइटी से ही बनती हैं। तो इनमें पार्टीशनशिप होती है। पार्टीशनशिप को हम ऐसे समझ लेते हैं, सपोज मानिए हमारा फ्रेंड सर्कल है, एक मैं हूँ और कोई और है, हमारा फ्रेंड सर्कल है, तो मैं अपने फ्रेंड्स को ही सपोर्ट करूंगा, चाहे कोई बात अच्छी लग रही है मुझे, बुरी लग रही है, लेकिन मुझे सपोर्ट किसको करना है? अपने फ्रेंड्स को ही करना है। मैं दूसरे फ्रेंड्स जो दूसरे सर्कल हैं, दूसरे लोग हैं, उनको सपोर्ट ना करके मैं अपने ही फ्रेंड्स का स्टैंड लूँगा, अपने ही फ्रेंड्स की बातों को मानूंगा और उन्हीं की पॉलिसीज़ को, उन्हीं की बातों को प्रमोट करूंगा। यही होता है political parties में कि जो लोग political parties से जुड़े हुए होते हैं, किसी भी पर्टिकुलर political parties से लोग जुड़े हुए होते हैं, तो वो उसके लिए स्ट्रांगली कमिट होते हैं। स्ट्रांगली कमिट होने का मतलब ये है कि वो जो उसके अपोजिट व्यूज़ होते हैं या उसके अपोजिट जो भी बात होती है उसको नकारते हैं और अपनी पार्टी को, अपने ही ग्रुप के लोगों की बातों को प्रमोट करते हैं, जिससे कि क्या होता है कि उनका व्यू जो है वो बैलेंस नहीं होता, बल्कि अपनी पार्टी की तरफ जो है वो इंक्लाइंड होता है। तो दिस इज कॉल्ड पार्टीशनशिप, जो कि political parties में हमेशा देखने को मिलती है।
तीसरा हम पढ़ते हैं कि अब political parties हमने पढ़ लिया क्या होता है, तो political parties एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन हो गया, हमें पता चल गया। तो इसके कंपोनेंट्स क्या होते हैं, किससे बनी हुई होती है पॉलिटिकल पार्टी। तो सबसे पहले हमारे पास आता है लीडर। लीडर होता है पॉलिटिकल पार्टी का फेस, चेहरा, जिससे कि पॉलिटिकल पार्टी को लोग रिकॉग्नाइज करते हैं। कोई भी मेजर पॉलिटिकल पार्टी हो गई, let's take an example of BJP, Bharatiya Janata Party, ruling party है इस टाइम इंडिया में। तो और प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी इसका चेहरा है। तो लीडर जो है वो होते हैं जो कि political parties को रिकॉग्नाइज करवाते हैं, जिसके वजह से उस पर्टिकुलर political parties को लोग जान रहे होते हैं। तो सबसे पहला कंपोनेंट हो गया द लीडर. सेकंड हो गया एक्टिव मेंबर्स। एक्टिव मेंबर्स कौन होते हैं? एक्टिव मेंबर्स को हम कार्यकर्ता भी कहते हैं कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी में लोग जो उसके साथ जुड़े हुए होते हैं वो उस political parties के लिए, पार्टी के लिए क्या-क्या काम करते हैं, क्या-क्या पॉलिसीज फॉर्मुलेट करते हैं, कैसे अपनी पॉलिटिकल पार्टी का रीच जो है वो पूरी कंट्री में बढ़वाते हैं, वो होते हैं उसके एक्टिव मेंबर्स जो कि एक पॉलिटिकल पार्टी को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। तीसरा हो गया हमारे पास फॉलोअर्स। फॉलोअर्स होते हैं आप और मेरे जैसे लोग जो कि किसी भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट देते हैं, किसी भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी की पॉलिसीज़ को बढ़ावा देते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं, उनके प्रोग्राम्स पे सपोर्ट करते हैं और उनको लास्ट में क्या करते हैं, वोट देते हैं। फॉलोअर्स का काम यही होता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना और उनको अगर वो इलेक्शन लड़ती हैं तो उनको वोट देना। अब हम देखते हैं कि political parties के फंक्शंस क्या-क्या होते हैं। हमने पॉलिटिकल पार्टी का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, हमने political parties के कंपोनेंट पढ़ लिए और मीनिंग पढ़ लिए, तो political parties का क्या फंक्शन होता है? तो सबसे पहला फंक्शन जो कि बिना कुछ सोचे समझे हमारे दिमाग में आता है वो क्या, वो है पहला कि पार्टीज कॉन्टेस्ट इलेक्शन। की पार्टीज का काम होता है इलेक्शन कॉन्टेस्ट करना, यही इनका मतलब होता है, यही इनका मकसद होता है। पॉलिटिकल पार्टी बनती ही इसलिए है क्योंकि they have to contest election and they have to run the government. तो पार्टीज क्या करती हैं, अपने कैंडिडेट्स को उतारती हैं चुनाव में, इलेक्शंस में अपने कैंडिडेट्स को खड़ा करते हैं। कई कंट्रीज में क्या होता है कि जो political parties के सपोर्टर्स होते हैं और मेंबर्स होते हैं वो political parties के कैंडिडेट्स को खड़ा करते हैं कि भाई ये पर्टिकुलर कैंडिडेट जो है ये खड़ा होगा इस बार इलेक्शन में तो इसको पॉपुलर सपोर्ट मिलेगी या इसका सपोर्ट ज़्यादा है। लेकिन कुछ कंट्री जैसे इंडिया है, वहाँ पे क्या होते हैं, जो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं पॉलिटिकल पार्टी के, वो कैंडिडेट्स को मैदान में उतारते हैं, वो कैंडिडेट्स को चुनाव में खड़ा करते हैं कि जिससे कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिल पाए। तो सबसे पहला फंक्शन क्या हो गया कि पार्टीज कॉन्टेस्ट इलेक्शन। दूसरा, parties put forward different policies and programs and the voters choose from them. अब इंडिया का एग्जांपल लेते हैं। इंडिया बहुत बड़ी कंट्री है, बड़ी कंट्री है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो हर किसी के दिमाग में अपना ओपिनियन होता है, अपना व्यू पॉइंट होता है, तो हर किसी को अलग-अलग पॉलिसी चाहिए होती है। लेकिन ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि सबकी पॉलिसीज़ को एग्जीक्यूट कर दिया जाए, सबकी पॉलिसीज़ सबके हिसाब से पॉलिसीज़ बना दी जाए।
तो political parties क्या करती हैं, एक इकट्ठी पॉलिसीज और प्रोग्राम्स बनाती हैं जिससे कि वो ज़्यादा लोगों के इंटरेस्ट को जो है वो इन्फ्लुएंस कर पाएँ, जिससे कि उनके पॉलिसीज और प्रोग्राम्स को देख के हमें लगे कि हाँ भाई हमारा जो है ये इस पॉलिसी और प्रोग्राम से इंटरेस्ट निकल जाएगा या हम हमारे लिए सुटेबल है। तो वोटर्स क्या करते हैं कि political parties को देखते हैं, उनके बनाए हुए प्रोग्राम्स को, उनकी बनाई हुई पॉलिसीज़ को चेक करते हैं और उसके बाद उनको वोट देते हैं। तो ये एक मेजर काम होता है पॉलिटिकल पार्टी का कि वो पॉलिसीज़ और प्रोग्राम्स बनाएँ जिससे कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलर सपोर्ट को हासिल कर पाएँ। क्योंकि अगर पॉलिसीज़ और प्रोग्राम नहीं होंगे तो मुझे पता कैसे चलेगा कि कोई भी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी चाहती क्या है, उसका एजेंडा क्या है। तो इसीलिए political parties जो हैं क्या करती हैं, प्रोग्राम्स बनाती हैं, फॉर्मुलेट करती हैं, पॉलिसीज़ बनाती हैं और लोगों को कन्विंस करती हैं ताकि वो उनको सपोर्ट करें पाए। थर्ड है मेरे पास, political parties play a major decisive role in making laws for the country. अब ये कैसे, अब हमने देखा था कि लॉज जो हैं वो तो लेजिस्लेचर बनाती है, जो लॉ मेकिंग बॉडी होती है वो लॉज बनाती है, वहाँ पे लॉज डिबेट किए जाते हैं और वहाँ से जो है लॉज पास होते हैं। तो पॉलिटिकल पार्टी का इसमें क्या रोल है? अब हमने देखा जब इलेक्शन हुए तो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी जीती तो किसी भी पर्टिकुलर लेजिस्लेचर में जो लॉ मेकिंग बॉडी है उसमें कौन लोग होते हैं, उसमें उसी पॉलिटिकल पार्टी के लोग होते हैं जो कि जीत के आए हुए होते हैं। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि उस political parties के जो प्रोग्राम्स हैं, जो पॉलिसीज़ हैं जिस पे वो एग्री करी है, वही पॉलिसीज जो है वो लॉ में आएँगी, उस उन्हीं बेसिस पे वो लॉ बनाएँगे। तो किसी भी रूलिंग पार्टी जो कि जीत चुकी है उसकी जो जो मेजर पॉलिसीज होती हैं उन्हीं पे लॉ बनता है ताकि लोगों के इंटरेस्ट को इन्फ्लुएंस किया जा सके, ताकि लोगों ने जिस वजह से किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को वोट दिया है अब उसका कुछ फ़ायदा तो हो। इसीलिए political parties का मेजर रोल होता है लॉ बनाने में। Fourth, parties form and run government. ये एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो कि हमने देख ही लिया कि पार्टीज अगर इलेक्शन लड़ेंगी तो वो गवर्नमेंट भी बनाएगी कोई ना कोई पॉलिटिकल पार्टी, किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी को मेजोरिटी में वोट्स मिलेंगे, पॉपुलर सपोर्ट मिलेगी और पॉपुलर सपोर्ट मिलेगी तो गवर्नमेंट बनेगी, ये तो मुझे पता ही है। फिर फिफ्थ आता है हमारे पास द रोल ऑफ अपोजिशन। अब बहुत सारी political parties लड़ी हैं, सपोज मानिए दो political parties लड़ी तो उनमें से कोई एक जीतेगी, एक ही तो जीतेगी, हमें पता है। अगर हमारे पास मल्टी पार्टी सिस्टम है तो वो अलग बात है। तो जो पॉलिटिकल पार्टी जीत गई, जो political parties जीत गई वो तो गवर्नमेंट बना लेंगी, बाकी political parties क्या करेंगी? तो बाकी political parties का जो हार गई हैं उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है डेमोक्रेसी में। देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है कि वो अपोजिशन की तरह काम करती हैं। अब अपोजिशन की तरह काम करने का क्या मतलब है? अपोजिशन की तरह काम करने का मतलब है कि वो जो रूलिंग पार्टी होती है, जो गवर्नमेंट होती है, उसकी पॉलिसीज को, उसके बनाए गए लॉज को, उसके इंप्लीमेंट किए जा रहे प्रोग्राम्स को क्रिटिसाइज करती हैं कि तुम्हारा ये पॉलिसी, ये लॉ गलत है या ये प्रोग्राम गलत है या इसका इन्फ्लुएंस लोगों पे, इसका इन्फ्लुएंस गलत होगा। तो अपोजिशन पार्टी जो होती हैं वो गवर्नमेंट पे एक तरीके का चेक लगा के रखती हैं, चेक एंड बैलेंस लगा के रखती हैं, जिससे कि रूलिंग पार्टी जो गवर्नमेंट में है वो कोई भी लॉ ना बना दे लोगों पे थोपने के लिए। तो अपोजिशन का बहुत काम होता है कि वो उसकी पावर को जो रूलिंग पार्टी है, गवर्नमेंट है, उसकी पावर को रोक लगाती है, उनकी पॉलिसीज़ को क्रिटिसाइज करती है, उनके फेलियर्स को दिखाती है कि आपने ये लॉ बनाया था, आपने ये स्टेप लिया था और ये यहाँ पर फेल हो गया, ताकि लोगों को पता चल पाए, लोगों को डिफ्रेंशिएट हो पाए कि हाँ भाई हमने सही करा या गलत किया, कि या इस पॉलिटिकल पार्टी का ये प्रोग्राम तो फेल हो गया जबकि इसकी बनाने की जो इंटेंशन थी वो कुछ और थी। तो अपोजिशन का ये काम होता है। ये था हमारे पास फिफ्थ पॉइंट। अब हम पढ़ेंगे sixth, parties provide people access to government machinery. अब क्या होता है कि जो ऑर्डिनरी सिटीजन्स होते हैं उनको अगर किसी गवर्नमेंट स्कीम का बेनिफिट चाहिए या कोई भी गवर्नमेंट मशीनरी की हेल्प चाहिए तो वो लोकल पार्टी लीडर्स के पास जाते हैं। हमारे पास लोकल पार्टी लीडर जैसे किसी भी इलाके में, हमारे मोहल्ले में, इलाके में, शहर में मेयर होता है, हमारे पास ग्राम पंचायत का पंच, सरपंच हो गया या हमारे पास वार्ड मेंबर हो गया, तो हमारे हमारे लिए वो अप्रोच में ईजी होते हैं, हमारा उनसे इंटरेक्ट करना ज़्यादा आसान होता है कि इस, इससे ज़्यादा कि हम किसी गवर्नमेंट ऑफिसर के पास जाएं। तो ऑर्डिनरी सिटीजन्स का जो इंटरेक्शन होता है वो लोकल पॉलिटिकल पार्टी लीडर्स की तरफ ज़्यादा होता है और वो लोकल पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स जो होते हैं वो भी इस बात का ध्यान रखते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है कि हमें इन लोगों से सपोर्ट मिला है, हमें इन लोगों से वोट मिला है और आगे भी हमें इन लोगों की सपोर्ट और वोट चाहिए। तो वो लोगों को एक्सेस दिलवाते हैं कि जिससे लोगों को वेलफेयर स्कीम जो है उनका बेनिफिट मिल पाए या कोई गवर्नमेंट मशीनरी जो है उस पर एक्सेस मिल पाए, तो लोगों के काम जो है वो ईजी होते हैं। लास्ट हमारे पास है parties shape public opinion and they raise highlight raise and highlight issue. अब ये कैसे? आपने सुना होगा इंडिया में अ, 2013 के अराउंड हुआ था हमारे एंटी करप्शन मूवमेंट, जिसमें अन्ना हजारे जी ने लीड किया था और बहुत सारे लोगों ने इस मूवमेंट को सपोर्ट किया था। तो ये क्या है? तो political parties क्या होते हैं? Political parties के जो मेंबर्स होते हैं, एक्टिविस्ट होते हैं, जिनको हमने कहा था दो तीन कंपोनेंट होते हैं पार्टीज के, लीडर और एक्टिव मेंबर। जो मेंबर होते हैं वो ऑल ओवर द कंट्री में फैले हुए होते हैं। तो ये हर जगह कंट्री में देखते हैं कि लोगों की प्रॉब्लम्स क्या हैं, लोगों को डिफिकल्टीज क्या फेस हो रही हैं, फिर ये लोगों की उस प्रॉब्लम को कैच करते हैं और उसके अगेंस्ट आवाज़ उठाते हैं कि भाई लोगों को ये दिक्कत हो रही है और इसका सोल्यूशन जल्द से जल्द होना चाहिए। ये लोगों को अपने साथ जोड़ते हैं, पॉपुलर सपोर्ट को इकट्ठा करते हैं ताकि लोग इनके साथ मिलें और ये मूवमेंट्स को भी लॉन्च करते हैं जिससे कि जो है गवर्नमेंट का ध्यान इस प्रॉब्लम पे जाए, गवर्नमेंट जो है उसका कोई सोल्यूशन निकाले। तो पॉलिटिकल political parties ऑफन ये काम करती रहती हैं, लोगों की प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करती हैं, लोगों को अपने साथ जोड़ती हैं और उस इश्यूज को हाईलाइट करती हैं गवर्नमेंट के सामने, प्रोजेक्ट करती हैं कि भाई ये दिक्कत है और ये लोगों को दिक्कत आ रही है, इसका कोई सोल्यूशन निकालो वरना हम तो हैं नाराज़। तो ये मूवमेंट्स भी political parties करती हैं। क्यों करती हैं? अल्टीमेटली रीज़न और मकसद एक ही है, ताकि लोगों के कलेक्टिव गुड को, इंटरेस्ट को इन्फ्लुएंस कर पाएँ और मेजॉरिटी में आकर के इलेक्शन लड़के पॉपुलेशन पॉपुलर सपोर्ट जीत पाएँ और इलेक्शन जीत पाएँ।
अब इतना कुछ जानने के बाद हम देखते हैं कि मॉडर्न डेमोक्रेसी को ज़रूरत क्या है political parties की, कि अगर सपोज मानिए political parties किसी डेमोक्रेसी में ना हो तो क्या डेमोक्रेसी जो है वो फंक्शन नहीं कर सकती? तो एक सिचुएशन लेते हैं कि सपोज मानिए इंडिया है, इंडिया इतना डाइवर्स कंट्री है, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, काफ़ी बड़ा एरिया है, यहाँ पे कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। अब पॉलिटिकल पार्टी नहीं है तो इलेक्शंस तो हो रहे हैं, तो हो क्या रहा है कि हर कोई इलेक्शन लड़ रहा है, मतलब इंडिपेंडेंट इलेक्शन लड़ रहे हैं, किसी भी political party से किसी का कोई एफिलिएशन नहीं है। हमने पीछे पढ़ा था ना कि political parties जो है वो कैंडिडेट उतार रही हैं, अपने कैंडिडेट्स को कैसे उतारती हैं कि ताकि लोगों की सपोर्ट मिल पाए। अब ऐसा कुछ नहीं हो रहा, अब पॉलिटिकल पार्टी से किसी का एफिलिएशन नहीं है और इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब जो वो इलेक्शन लड़ेंगे तो वो किसी पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी या एरिया से लड़ेंगे, तो वो जो रिस्पॉन्सिबल होंगे, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी हर किसी इंडिपेंडेंट इलेक्शन कैंडिडेट की, वो उस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूएंसी से ही की तरफ ही होगी। वो लोगों को मेजर सपोर्ट, वो लोगों का जो ओवरऑल ध्यान है वो किस पे होगा, जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो इलेक्शन लड़के आए। तो इससे क्या होगा, जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं वो ऑल ओवर द कंट्री जो चेंज लानी है, जो एक कलेक्टिव चेंज आनी चाहिए या फिर एक मेजर पॉलिसी पूरी कंट्री के लिए बननी चाहिए, उस पर ध्यान देंगे ही नहीं। क्यों? वो तो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी की तरफ सीमित रहेंगे और उनका ऑल ओवर द कंट्री क्या लॉ बनना चाहिए, ऑल ओवर द कंट्री क्या पॉलिसी बननी चाहिए कलेक्टिवली, जिससे कि लोगों का लोगों का जो है वो सपोर्ट बढ़े किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को, वो हो रहेगा ही नहीं। तो जो गवर्नमेंट फॉर्म होगी उसमें बहुत अनसर्टेनिटी आ जाएगी, बहुत सारी पॉलिसीज हो जाएंगी, कलेक्टिव कोई पॉलिसी नहीं होंगी, लोगों के ग्रीवांस भी बढ़ जाएंगे। तो इससे हमने क्या देखा कि political parties की ज़रूरत हो गई कहाँ, डेमोक्रेसी में, कि अगर डेमोक्रेसी में political parties होंगी तो लोगों का अफिलिएशन रहेगा, कैंडिडेट्स का अफिलिएशन रहेगा, एक पॉलिसी और प्रोग्राम जो है वो बड़े लेवल पे बनेंगे और लोग उसमें से चूज़ कर पाएंगे। फिर हम पढ़ेंगे, देखते हैं कि जो political parties जो होती हैं वो जैसे जैसे बनती हैं वो उसका डायरेक्ट लिंक होता है रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी से। अब रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी क्या है कि किसी भी डेमोक्रेसी में जो लोग हैं वो कैसे रिप्रेजेंट हो रहे हैं। अब वो रिप्रेजेंट किसके द्वारा होते हैं? वो रिप्रेजेंट होते हैं पॉलिटिशियन के द्वारा, पॉलिटिकल लीडर्स के द्वारा। तो जो जितनी बड़ी सोसाइटी होगी उसको उतनी ही रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की ज़रूरत होगी। तो कोई एजेंसी हमें चाहिए कि वो लोगों के व्यूज़ को इकट्ठा करे, उनके इश्यूज़ को प्रेजेंट करे गवर्नमेंट के सामने कि भाई ये प्रॉब्लम है, ये लोगों के व्यूज़ हैं, ये लोगों के इश्यूज़ हैं, ये ट्रेंड है और पॉपुलेशन जो है वो ये डिमांड करती है। तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनाने के लिए मुझे किसकी ज़रूरत है? रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी की ज़रूरत है। एक मैकेनिज्म मुझे चाहिए जिससे कि मैं गवर्नमेंट को सपोर्ट कर पाऊँ या गवर्नमेंट को रिस्ट्रेन कर पाऊँ पॉलिसीज़ बनाने के लिए, या कोई पॉलिसी अगर गलत बन गई है तो उसको जस्टिफाई करवाने के लिए कि ये सही है तो सही कैसे है, गलत कैसे है, या अगर वो गलत है तो उसका अपोज करूँ। तो ये सब काम कौन कर रहा है? ये सब काम करती हैं political parties. Political parties वो चैनल होती हैं जो कि लोगों के इश्यूज को इकट्ठा कर रही हैं, उनको गवर्नमेंट के सामने प्रेजेंट कर रही हैं। अपोजिशन में क्या कर रही है पॉलिटिकल पार्टी? अपोजिशन में पॉलिटिकल पार्टी गवर्नमेंट जो है उसकी पॉलिसीज को अपोज कर रही है, उसको रेस्ट्रेन कर रही है, मतलब उन पर रोक लगा रही है कि भाई ये पॉलिसी, ये लॉ आपका क्या है, फेलियर है, ये आगे नहीं चलेगा या इससे लोगों को ये नुकसान हो रहा है। फिर क्या कर रही थी पॉलिटिकल पार्टी? मूवमेंट्स लॉन्च कर रही थी, लोगों की प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई कर रही थी। अगर पॉलिटिकल पार्टी नहीं होंगी तो लोगों को ऐसे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए हमने देखा कि किसी भी डेमोक्रेसी में, और इंडिया में, इंडिया जैसी डेमोक्रेसी जिसमें कि बहुत बड़ी सोसाइटी है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, इतनी ज़्यादा भीषण डाइवर्सिटी है, तो यहाँ पे political parties जो हैं क्या करती हैं, स्मूथ गवर्नेंस को फैसिलिटेट करती हैं, मतलब स्मूथ गवर्नेंस को बढ़ावा देती हैं। अब हम देखते हैं how many political parties should we have. हमने देख लिया कि भाई political parties की ज़रूरत क्या है, ये political parties की ज़रूरत है, ये political parties के फंक्शन है और ये होती हैं political parties. अब कितनी political parties हमारे पास होनी चाहिए कि आइडियली भाई इतनी political parties होंगी ना तो मेरे यहाँ गवर्नेंस जो है वो बहुत अच्छे से रन करेगी। कितनी political parties होंगी तब कोई झंझट नहीं आएगा, लोगों के पास ईजी चॉइस रहेगी, इसमें से चुनेंगे, इसमें से चुनेंगे या नहीं चुनेंगे। तो क्या कितनी political parties मेरे पास होनी चाहिए, तो उसके लिए हम देखते हैं कि क्या सिस्टम एग्जिस्ट कर रहे हैं अलग-अलग कंट्रीज में, कितने पार्टी सिस्टम एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो उसके लिए हम देखते हैं। इंडिया में जो है लगभग साढ़े सात सौ political parties जो है रजिस्टर्ड हैं। काफ़ियों के तो हमें नाम भी नहीं पता कि कौन-कौन सी political parties हैं, पर साढ़े सात सौ political parties रजिस्टर्ड हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। अब ये जितनी भी ये political parties हैं ये सब इलेक्शन नहीं लड़ रही होती हैं या सब सीरियस कंटेंडर्स नहीं होती, कुछ एक रीजन तक होती हैं, कुछ कभी-कभी इलेक्शन लड़ती हैं, कुछों को इतनी सपोर्ट ही नहीं मिल पा रही होती है, बस वो रजिस्टर्ड होती हैं। तो ले दे के चुनिंदा political parties, कुछ political parties हमारे पास हैं जिनके हमें नाम भी पता है, जिनके हम देख के पहचान भी जाते हैं कैंडिडेट्स को, उनकी पॉलिसीज़ का भी हमें पता रहता है, जो कि इलेक्शन लड़ती हैं और गवर्नमेंट बनाती हैं। अब बात करते हैं हम पार्टी सिस्टम के बारे में कि हमारे यहाँ तो इतनी सारी पार्टीज रजिस्टर्ड हैं, तो अलग-अलग देशों में अलग-अलग डेमोक्रेटिक पॉलिटीज में क्या फंक्शन, क्या पार्टी सिस्टम रन कर रहे हैं। तो पहले आता है वन पार्टी सिस्टम। कुछ ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है, देखते ही पता चल रहा है वन पार्टी सिस्टम मतलब कि जहाँ देश में, जहाँ डेमोक्रेसी में सिर्फ एक पार्टी जो है वो इलेक्शन लड़ रही होगी और एक ही पार्टी जो है वो गवर्नमेंट बना रही होगी। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल है चाइना, जहाँ पर कि कम्युनिस्ट पार्टी है जो कि मेजरली जो है इलेक्शन लड़ती है और वो ही जीतती आती है। ऐसी बात नहीं है कि और political parties नहीं बन सकती, लेकिन उन political parties और लोगों के पास और पार्टीज़ के पास इतनी फ्रीडम ही नहीं होती कि वो अपने आप को रजिस्टर करवा लें या वो इलेक्शन लड़ पाएँ। तो हमने क्या देखा कि एक ही पॉलिटिकल पार्टी है, वो इलेक्शन लड़ रही है, वो ही जीत रही है, तो लोगों की चॉइस भी क्या है, क्लियर कट है कि भाई इस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी का तो हमें पता है, इसके एजेंडा भी हमें पता है, इसकी पॉलिसीज भी हमें पता है, इसी को वोट देना है और यही गवर्नमेंट बनाएगी। दूसरा होता है टू पार्टी सिस्टम। इसमें क्या, वहाँ पे एक था, यहाँ पे दो पार्टी, दो political parties होंगी।
अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि बाकी और political parties नहीं होती होंगी दो पॉलिटिकल पार्टी के अलावा, लेकिन क्या कि वो जो political parties हैं या तो उनको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिलती होगी, या उनका इतना रिकॉग्निशन ही नहीं होगा, या लोग अगर वो इलेक्शन लड़ती भी होंगी तो उनको उतनी सीट्स, उतनी हिस्से में मेजोरिटी मिल ही नहीं पाती होगी जिससे कि वो गवर्नमेंट बना लें। तो पावर कहाँ कन्फाइन रहती है? पावर रहती है between two political parties, A and B. तो इसमें क्या होती है, ये दोनों political parties इलेक्शन लड़ती हैं, लोगों की सपोर्ट लेती हैं, इनमें से ही कोई एक जीतेगी, एक हारेगी, और जो जीतेगी वो गवर्नमेंट बनाएगी और जो हारेगी वो अपोजिशन में रहेगी। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है हमारे पास USA, America and UK, Britain. तो यूनाइटेड किंगडम और यूएसए में क्या होता है, टू पार्टी सिस्टम फॉलो होता है, मतलब दो पार्टी। अब आ गया मल्टी पार्टी सिस्टम। इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है इंडिया। ये वो सिस्टम है जहाँ पर बहुत सारी पार्टीज जो हैं वो पावर के लिए कम्पीट कर रही हैं। पावर के लिए कम्पीट करने का मतलब बहुत सारी पार्टीज जो हैं वो इलेक्शन लड़ रही हैं। तो इसमें क्या है, इसमें चांस है कि एक से ज़्यादा पार्टी जो है वो पावर में आ जाए। कैसे पावर में आ जाए कि एक से ज़्यादा पार्टी जो है वो कोलिशन गवर्नमेंट बना ले, कि किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोज मानिए क्या नहीं मिली, मेजोरिटी नहीं मिली, दस पॉलिटिकल पार्टी लड़ रही हैं, फॉर एग्जाम्पल दस पॉलिटिकल पार्टी जो है इलेक्शन लड़ रही हैं और मेजोरिटी के लिए कुछ पर्टिकुलर सीट्स चाहिए, पर कोई भी पार्टी जो है मेजोरिटी की सीट्स हासिल नहीं कर पाई, लोगों की सपोर्ट किसी भी एक पॉलिटिकल पार्टी को मिली ही नहीं। तो उसमें क्या होता है, political parties क्या करती हैं, आपस में मिलजुल के सरकार बना लेती हैं, यानी छः सात पार्टी, चार पांच पार्टी जो है आपस में गठबंधन बना लेती हैं, अलायंस बना लेती हैं और मिल के जो है वो गवर्नमेंट बना लेती हैं। यही होता है कोलिशन पार्टी, जो हमने पढ़ा, कोलिशन गवर्नमेंट हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में भी। क्या होता है कि जब किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्शन में मेजोरिटी ना मिल पाए गवर्नमेंट बनाने के लिए, तो क्या करती है वो पॉलिटिकल पार्टी, बाकी और political parties के साथ अपना अलायंस बना लेती है, मतलब मिलजुल के सरकार बना लेती है, जिनसे कि इनके जो मेजोरिटी नंबर है वो सिक्योर हो जाता है। अब किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को तो नहीं मिल रही थी ना मेजोरिटी, लेकिन जब वो पांच इकट्ठी हो गई तो उनको मेजोरिटी मिल गई। तो इसमें क्या हो गया, पांच political parties अब जो है वो सरकार बना रही हैं। वन पार्टी सिस्टम में क्या था, एक पॉलिटिकल पार्टी सरकार बना रही है। टू पार्टी सिस्टम में क्या था कि दो में से एक जीतेगी। यहाँ पे क्या पॉसिबिलिटी है, यहाँ पे इसकी भी पॉसिबिलिटी है कि भाई दस बारह political parties अगर लड़ रही हैं तो उनमें से किसी एक को मेजोरिटी मिली ही नहीं, और जब मेजोरिटी नहीं मिली तो उन्होंने कोलिशन गवर्नमेंट बना लिया, उन्होंने अलायंस बना लिया। जैसे कि पॉपुलर अलायंस पार्टी हमारे यहाँ है, एक है हमारे यहाँ एनडीए, जिसको कि हम कहते हैं national national democratic alliance, ठीक अलायंस। इसकी मेजर पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है, इसकी मेजर पॉलिटिकल पार्टी है बीजेपी, इसका हम नाम सुना भी है, हम जानते भी हैं। फिर है हमारे पास यूपीए, यूपीए है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। इसकी मेजर political party कौन सी है? इसकी मेजर political party है हमारे पास Congress, Indian National Congress, Indian National Congress. तो हमने देखा कि ये जो political parties हैं ये अलायंस में रहती हैं और अलायंस में रहती हैं, इलेक्शन कॉन्टेस्ट करती हैं तो इनको वोट्स मिलते हैं। तो डिफरेंट political parties जो हैं वो अलायंस में मिलकर सरकार बनाती हैं। जैसे 2004 का हमारे पास एग्जांपल है, 2004 में यूपीए ने मेजॉरिटी सिक्योर करी थी, मतलब यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस ने मेजॉरिटी सिक्योर करी थी। फिर हमारे पास एग्जांपल है किसका, 2014 का। 2014 में एनडीए ने, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस ने जो है वो मेजॉरिटी सिक्योर करी थी। तो इससे क्या होता है, इससे मल्टी पार्टी सिस्टम में चांसेस रहते हैं कोलिशन गवर्नमेंट के बनने को, कि किसी एक को अगर मेजॉरिटी नहीं मिली तो चार पांच जो पार्टीज हैं मिलके वो क्या है, अलायंस की सरकार बना लेंगी। अब हमारे पास सवाल आता है कि कौन सा पार्टी सिस्टम हमारे लिए आइडियल है, कि भाई वन पार्टी सिस्टम बेस्ट है, दो पार्टी सिस्टम बेस्ट है, कि तीन मल्टी पार्टी सिस्टम होना चाहिए, बाकी वन और टू पार्टी होने ही चाहिए। तो political parties का जो फॉर्मेशन होता है ना किसी डेमोक्रेसी में या किसी कंट्री में, वो डिपेंड करता है वहाँ की सोसाइटी के नेचर पे, वहाँ पे कितनी सोशल और रीजनल डिवीजन है, क्या डाइवर्सिटी है, वहाँ की पॉलिटिकल हिस्ट्री कैसी है, वहाँ का पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट कैसा है, तो उस तरीके से पार्टीज फॉर्म होती हैं। अब अगर ज़्यादा प्रोग्रेसिव होगा, बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स वहाँ की बहुत कॉम्प्लेक्स होगी, तो शायद political parties उतनी बनी है ना। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा फैसिलिटेटिंग होगी कि भाई पॉलिटिक्स बहुत ईजी है, लोगों को बहुत ज़्यादा फ्रीडम है, तो वहाँ पे political parties ज़्यादा बन जाती हैं। तो ये डिपेंड करता है कि हर कंट्री की सोसाइटी का नेचर कैसा है, हर कंट्री की पॉलिटिकल हिस्ट्री क्या है, और हर कंट्री में कितनी सोशल और रीजनल डिविजन्स है। छोटी कंट्री है, बड़ी कंट्री है, उस पर डिपेंड करता है कि वहाँ पर कितनी political parties फॉर्म हो रही हैं। तो हर कंट्री जो है वो उसके जो पार्टी सिस्टम है वो उसकी स्पेशल सर्कमस्टांसेस के पे बेस्ड होता है। तो हम किसी को ये नहीं कह सकते कि भाई इस कंट्री में या सारी कंट्रीज में वन पार्टी सिस्टम होना चाहिए, बात खत्म हो गई, कि भाई सारी कंट्रीज में मल्टी पार्टी हो, सबके पास चॉइस होनी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं। बाकी हम ये नहीं कह सकते। तो कोई भी ऐसा आइडियल पार्टी सिस्टम नहीं है जो कि किसी एक कंट्री में या सारी कंट्री में फॉलो होना चाहिए। अगर इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम हमारे यहाँ इवॉल्व हुआ, अगर हमारे यहाँ आज मल्टी पार्टी सिस्टम है, तो वो क्यों है? क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा सोशल और ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी है, हमारे पास बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, हमारे पास एरिया बहुत है, अलग अलग तरह के लोग हैं, अलग अलग लैंग्वेज बोलने वाले लोग हैं, अलग अलग कल्चर को, ट्रेडिशन को फॉलो करने वाले लोग हैं। तो हमारे यहाँ डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमारे यहाँ जो है मल्टी पार्टी सिस्टम है। हमारे यहाँ रीजनल political parties बनती हैं, हमारे यहाँ तरह तरह की political parties different different basis पे बनती हैं, हमारे यहाँ लैंग्वेज के बेसिस पे political parties बनती हैं, हमारे यहाँ रिलीजन के बेसिस पे बन रही हैं, हमारे यहाँ कल्चर के बेसिस पे बन रही है। तो हमारे यहाँ अगर इंडिया में मल्टी पार्टी सिस्टम है तो वो इसलिए क्योंकि हमारे यहाँ रीजनल और पॉलिटिकल डाइवर्सिटी और ज्योग्राफिकल डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा इंटेंस है। कहीं अगर नहीं है तो वहाँ पे शायद सिंपल होगा। तो हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि किसी भी कंट्री में या सारी कंट्री में ये वाला पर्टिकुलर सिस्टम फॉलो होना चाहिए, ये गलत है।
हर कंट्री का जो पार्टी सिस्टम है वो उसकी अपनी सर्कमस्टांसेस और अपने सोसाइटी के नेचर के बेस पे फॉलो हो रहा है। अगर कहीं वन पार्टी सिस्टम है तो शायद वहाँ पे वन पार्टी सिस्टम सक्सेस है, अगर हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम है तो हमारे यहाँ मल्टी पार्टी सिस्टम सक्सेस है। हाँ, वो अलग बात है कि हर सिस्टम के अपने कुछ ना कुछ डिमेरिट्स हैं। वन पार्टी सिस्टम के डिमेरिट क्या है कि भाई और political parties को चांस ही नहीं मिल रहा, सिर्फ एक ही political parties है, वो इलेक्शन लड़ती है, वही जीत जाती है। मल्टी पार्टी सिस्टम का डिमेरिट क्या हो सकता है? मल्टी पार्टी सिस्टम का डिमेरिट है कि भाई बहुत ज़्यादा मैस हो जाता है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, लो, मतलब लोगों के पास चूजिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है और जिसमें अलायंस में सरकार बन जाती है तो लोग शायद किसी को मेजोरिटी इसलिए नहीं दे पा रहे क्योंकि लोगों के जो ओपिनियंस है वो बटे हुए हैं, लेकिन फिर भी अलायंस में सरकार बन रही है लोगों के व्यूज़ के अगेंस्ट। तो हर पार्टी सिस्टम का अपना अपना डिमेरिट है, लेकिन उनकी मेरिट्स कहाँ पे? मेरिट्स इसलिए हैं क्योंकि वो उस कंट्री में इफेक्टिवली फंक्शन कर पा रही है और उस कंट्री को उस सिस्टम की ज़रूरत है। So there is no such thing as an ideal political party system. Each and every country has its own party system depending upon its own special circumstances. तो हर कंट्री के में जो सिस्टम है वो उसकी अपनी स्पेशल सर्कमस्टांसेस पर डिपेंड कर रहा है। So with this we come to an end. तो आज हमारा ये चैप्टर ख़त्म, आज हमारे इस चैप्टर का पहला टॉपिक जो है वो ख़त्म हो गया। चैप्टर तो अभी हमारे पास बाकी है, आगे भी हम पढ़ेंगे। तो पहला टॉपिक आज हमने ख़त्म कर लिया कि political parties क्या होती हैं, why do we need political parties, और दूसरा how many political parties should we have. तो दो टॉपिक हमने आज ख़त्म कर लिए हैं अपने चैप्टर के, जो कि है political parties. नेक्स्ट हम मिलेंगे दूसरे हेड के साथ, नया टॉपिक पढ़ेंगे political parties का। जब तक कि आप अपना पढ़ें, लिखें, रिवाइज करें, ध्यान दें, नोट्स बनाएं और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। हम क्वेश्चन एंड आंसर सेशन भी जल्दी लेंगे। Until then, subscribe to the channel, take care of your health, thank you.